नमस्कार दोस्तों, मैं Satyendra sir स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों आज के इस Video में हम लोग पढ़ेंगे Reasoning के चौदह अति महत्वपूर्ण प्रश्न को पढ़ेंगे जो एग्जाम में पूछा गया होगा और एक केवल SSC एग्जाम में पूछा गया प्रश्न होगा। दोस्तों इस Video में किस प्रकार के प्रश्न होगा, जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पर नीचे दी गई समूह में विषम को चुनना, जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन ए खीरा है, सी पपीता है, बी जो है अमरूद है और डी अनार है। और सारे प्रश्न है देखो, जैसे यहाँ पर और प्रश्न है, सात का संबंध ग्यारह से है, उसी प्रकार उन्नीस से है, इकतीस से है, क्वेश्चन मार्क सड़सठ। इसी प्रकार करके इसमें कौन सा ऑप्शन होगा, ये सीरीज का प्रश्न है और ये सारे का सारे SSC CGL का पूछा हुआ प्रश्न है मेरे दोस्त। और ये पार्ट नंबर हमारा दस है। अगर आपने पार्ट नंबर नौ तक Video नहीं देखा है तो आप Satyendra Guruji के यूट्यूब चैनल पे वीडियो सेक्शन में जाकर आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न क्या कहता है, ध्यान से देखेंगे। पहला प्रश्न कहता है नीचे दी गई समूह में विषम चुन देना है, बस इसमें कौन सा भिन्न है उसको बताना है। मेरे दोस्त यहाँ पर खीरा है, अमरूद है, पपीता है और अनार है। तो हम सभी जानते हैं कि अमरूद, अनार और पपीता ये क्या है, सभी का सभी फल है, ठीक है। और जो खीरा है वो हमारा सब्जी में आता है, जैसे खीरा का सलाद उलाद बनाया जा सकता है, जबकि अमरूद, अनार, पपीता का सलाद नहीं बनाया जा सकता है। इसलिए इस सबसे अलग कौन होगा, खीरा। क्यों? क्योंकि ये तीनों एक ग्रुप का है, अनार, अमरूद और पपीता फल है, जबकि खीरा सब्जी है और यह केवल और केवल सलाद बनाने में यूज किया जाता है, जबकि ये वाले जो तीनों का तीनों है इससे सलाद नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। बढ़ते हैं हम दो नंबर प्रश्न की तरफ। दो नंबर प्रश्न है, नीचे दी गई श्रृंखला को पूरा कर देना है, बस। नीचे दिया गया श्रृंखला क्या है, सात है, ग्यारह है, उसके बाद में उन्नीस है, उसके बाद में इकतीस है, उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद में है कितना, तो सड़सठ है, ठीक है। इसमें हमको बताना है कि कौन सा नंबर इस प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा। तो मेरे दोस्त हम सब कोई देख रहे हैं कि यहाँ पर सात से ग्यारह कैसे बना है, तो इसमें प्लस का चार किया गया है तभी तो बना। ग्यारह से ग्यारह से उन्नीस कैसे बना, तो इसमें प्लस का आठ किया गया है, ठीक है। और उन्नीस से इकतीस कैसे बना, तो इसमें प्लस का कितना किया गया है? तो बारह किया गया है। ओहो, हम समझ रहे हैं कि जो नीचे चल रहा है, नीचे ये देखो चार है, उसके बाद आठ हुआ, उसके बाद बारह हुआ, तो उसके बाद यानी कि चार के मल्टीपल में चल रहा है, बारह है, तो इसके बाद प्लस क्या होनी चाहिए इसमें, इसमें सोलह प्लस होनी चाहिए, ठीक है। और जब इकतीस में सोलह प्लस होगा तो कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, यहाँ पर हो जाएगा कितना, तो सैंतालीस हो जाएगा। और सैंतालीस कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, फिर से देखो फ्रेश, यानी कि जब हम इकतीस में, यहाँ पर इकतीस में हम सोलह को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, सैंतालीस। और सैंतालीस कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो सैंतालीस ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है। और जब ऐसी बात है तो इस सैंतालीस में फिर से अब क्या जुड़ेगा, आठ हो गया, उसके बाद चार जुड़ा, तब आठ जुड़ा, तब बारह जुड़ा, तब सोलह जुड़ा, तब जुड़ेगा कितना, तो बीस। सैंतालीस में बीस जुड़ते ही सड़सठ बन गया। इसका मतलब मेरा प्रश्न सही है, क्योंकि उसका आंसर सैंतालीस ही होगा, चार के मल्टीपल में जोड़ रहा है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि प्रश्न को आप अच्छे से समझे होंगे। दोस्तों आप प्रश्न को रटिए नहीं, समझने का प्रयास कीजिए। बढ़ते हैं तीन नंबर प्रश्न की ओर। तीन नंबर प्रश्न कहता है लुप्त संख्या ज्ञात करना है। देखो यहाँ पे जो संख्या है, जैसे यहाँ पर इसमें चारों नंबर जो है, यहाँ भी चारों नंबर है और यहाँ भी चारों नंबर नहीं है, यहाँ पे नहीं कि क्वेश्चन मार्क है। तो इस क्वेश्चन मार्क के ही जगह पर क्या आएगा हमसे पूछ रहा है, तो हम इसको अपने मन से मान लेंगे एक्स, ठीक है, यानी कि मान लेंगे ये क्या है, तो एक्स है, ठीक है। अब देखो इस पहले फिगर में देखो, इस सभी का सभी आपस में सबको तुम मल्टीप्लाई करके देखो कितना आता है, ठीक है। सबको मल्टीप्लाई करो, जैसे इसमें है एक दो, उसके बाद है चार, उसके बाद तीन है, यानी कि एक गुना दो गुना चार गुना तीन कितना आ रहा है, तो ये सभी को गुना करेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ, आठ तिरकी चौबीस, यानी सभी को गुना करने पर चौबीस आ रहा है। क्या इसको भी तुम चेक करो, दो छः दो और एक, इन सबको गुना करके देखो, यहाँ पर गुना करो, दो है, उसके बाद में है छः है, उसके बाद में दो है, उसके बाद में एक है, इन सबको गुना करो, छः दूनी बारह, दूनी चौबीस है कम चौबीस, यानी कि यहाँ भी चौबीस आ रहा है। इसका मतलब इस प्रश्न में इस सभी को गुना करने पर, जैसे यहाँ पर इस चारों को गुना करें तो भी चौबीस आया, इसमें भी इस चारों को गुना करिए तो चौबीस आया, तो इसमें भी हम जब इसमें भी इस, इस वाले में हम गुना करेंगे इन चारों को तो चौबीस आना चाहिए। तो जो यहाँ पर है दो गुना दो गुना एक्स गुना एक, इसको भी हम चौबीस के बराबर रखेंगे क्योंकि सबका मल्टीपल चौबीस आ रहा है ना। अब देखो यहाँ पर दो दूनी चार और चार से एक्स में गुना करेंगे तो चार होगा और एक में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, तो चार एक्स, इसको हम चौबीस के बराबर रखेंगे।
तो x बराबर इस चौबीस को, इस x बराबर जब हम देखो, अब इस चौबीस को चार से काटेंगे तो चार छः कितना आ जाएगा चौबीस, यानी x की वैल्यू कितना आ गई छः, और छः कौन सा ऑप्शन में है तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है, ठीक है। तो मेरे दोस्त ये भी आप समझ गए होंगे। अब हम बढ़ते हैं चार नंबर प्रश्न की ओर। चार नंबर प्रश्न है, जैसे यहाँ पर लिखा है के है, उसके बाद क्यू है, उसके बाद भी है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद सी है, उसके बाद ई है, उसके बाद में है क्या तो एफ है। इसको तुम चेक करो क्या यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह पर क्या आएगा, यानी कि श्रृंखला को पूरा करने का मतलब हुआ प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह पर क्या आएगा। तो देखो ये के से क्यू कैसे बना, सबसे पहले यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसमें प्लस का छः किया गया है, प्लस का कितना किया गया है तो छः। और क्यू से भी कैसे बना, तो मेरे दोस्त क्यू से भी बना, प्लस का इसमें कितना किया गया है यानी कि सत्रह में यानी कि पाँच किया गया है, ठीक है। और देखो इस भी में यहाँ पर अगर ये एक एक का घट रहा है यानी पाँच हुआ है तब चार, सॉरी छः हुआ उसके बाद पाँच हुआ है, तो हम प्लस यहाँ पर अपने मन से चार करेंगे, क्यों, क्योंकि एक एक का घट रहा है। तो जब इसमें हम चार करेंगे तो कितना हो जाएगा तो जेड हो जाएगा यहाँ पर। अगर ये सही होगा तो इस सभी को सभी इसको भी सेटिस्फाइड करेगा, तुम चेक करो। तो देखो इस जेड है, इस जेड में एक एक जब घट रहा है तो जेड में अब हम करेंगे प्लस का तीन, सही बात है, प्लस का तीन करते ही सी बना। अब सी में हम करेंगे प्लस का दो, सी में प्लस का दो करेंगे तो पाँच यानी कि ई बनेगा, ई में अब हम प्लस का वन करेंगे तो एफ बनेगा। सही बात है, इसका आंसर जेड होगा। क्यों, क्योंकि इसमें प्लस छः प्लस पाँच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक किया है, इसीलिए। चलिए अब हम बढ़ते हैं पाँच नंबर प्रश्न की ओर। पाँच नंबर प्रश्न हमारा इंपॉर्टेंट सा प्रश्न है, इसको देखेंगे। श्रृंखला को पूरा करना बहुत अच्छा प्रश्न है और SSC MTS 2014 में ये पूछा गया, ठीक है, और सॉरी 2021 में पूछा गया। इसको देखो, इस प्रकार के जो भी प्रश्न होता है उसमें हम देखते हैं लेटर कितना है। देखो तो इसको सबसे पहले गिन लो, जैसे यहाँ पर है सी है एक दो एक खाली है, इसको भी गिनना है क्योंकि इसके जगह पर कोई संख्या भरी जाएगी वही पूछ रहा है। तो ये जितना भी पोजीशन है उस सभी को तुम पहले ऐड करो। तो कितना है देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, यानी कि इसमें कितनी लेटर है या आप इसको बैठने के लिए, यानी कि पंद्रह गो इसमें क्या है सीट है, ठीक है। तो पंद्रह गो जो सीट है जितना भी है उसको तुम तोड़ लो गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड रूप में। तो अभाज्य गुणनखंड रूप में तोड़ेंगे तो कितना होगा तीन गुना पाँच। इससे ये प्रूफ होता है कि ये जो भी श्रृंखला है उसको तुम या तो तीन तीन के ग्रुप में पाँच गो तोड़ दो या फिर पाँच के ग्रुप में तुम तीन के तोड़ दो।
यानी कि तीन तीन के तीन गो तीन गो तोड़ के देखोगे तो इस सेटिस्फाइड होनी चाहिए, या फिर पाँच गो इसको तोड़ना चाहिए। तो हम जैसे यहाँ पर है पाँच है ना, तो इसको पाँच पाँच को हम तीन बार तोड़ देते हैं, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच, यानी कि यहाँ भी पाँच गो लेटर के लिए तुम चिन्ह दो, यानी कि यहाँ भी एक हमने तोड़ दिया एक। अब इसके बाद गिनो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि बी के जगह पर वो आ रहा है, तो पाँच पाँच का हमने ग्रुप बना लिया, तो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि ये पाँच गो तो बन ही गया, यानी कि पाँच पाँच का हमने तीन ग्रुप बनाया। और कौन सी संख्या भरी जाएगी वो हमको अब कैसे डिसाइड करना है, तो जैसे देखो यहाँ पर तुम देखो इस वाले में, यहाँ पर देखो इस वाले में, सबसे पहले इस वाले में देखो लास्ट में डबल बी है, तो यहाँ हम बी रखेंगे लास्ट में, ठीक है। तो यहाँ आएगा क्या, तो बी आएगा, ठीक है, वहाँ उसको भी तुम छोड़ दो। यहाँ देखो सबसे पहले हम देख रहे हैं सी है, उसके बाद ए है, ठीक है, तो सी के बाद ए आना चाहिए, तो यहाँ पर ग्रुप तुरंत यहाँ पर सी भरा जाना है, और उसके बाद है यहाँ पर ए सी है, तो यहाँ इस वाले में यहाँ पर देखो यहाँ पर है ए सी, ठीक है, तो यहाँ पर है ए सी, तो इस सी ए जो खाली है पहले ग्रुप में, उसके बाद ए के बाद में सी आएगा, ठीक है। और लास्ट में हम देख रहे हैं यहाँ पर क्या है, तो लास्ट में डबल बी है, तो इसका मतलब यहाँ भी डबल बी आएगा। तो इससे मालूम होता है सी ए सी बी बी, यानी कि सी ए सी डबल बी, तो यहाँ भी इसमें हम देखेंगे सी ए सी, यहाँ भी बी आएगा डबल बी, ठीक है। और इसमें सी ए, क्योंकि इससे मालूम चल गया सी के बाद ए आना चाहिए, तो हमारा क्या क्या हो गया, सी हो गया, उसके बाद बी हो गया, उसके बाद सी हो गया, उसके बाद बी हो गया, इसके बाद उसमें ए हो गया। इतना लेटर को हमने भरा। और ये कौन सा ऑप्शन में दे रखा है मेरे दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी में ही दे रखा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की छः नंबर प्रश्न की तरफ। छः नंबर प्रश्न क्या आता है, देखो यहाँ जैसे लिखा है चौबीस है, उसके बाद में है कितना, तो छत्तीस है, उसके बाद समानुपात का सिंबल है अड़तीस है, उसके बाद में है संतावन है, उसके बाद में क्या है तो अंठावन है, उसके बाद में है यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह। अब देखो इसको हम कैसे बनाएंगे, देखो सबसे पहले तुम देखो कि 24 से 36 कैसे बना, तो 24 से 36 बना है क्योंकि इस 24 जो है, इस 24 में इस 24 का आधा जोड़ दिया है, यानी कि 24 में 24 का आधा जोड़ेंगे हम, 24 में 24 का आधा जैसे जोड़ेंगे यानी कि 24 और 24 का आधा 12, तो क्या 36 आ जाएगा, सही बात है, आ जाएगा। वैसे ही यहाँ पर हम देखेंगे कि इस वाले में अड़तीस को अड़तीस में आधा जोड़ के संतावन आ रहा है, देखेंगे यहाँ पर है कितना, तो यहाँ पर लिखा हुआ है अड़तीस, ठीक है। इसमें हम इसका आधा जोड़ देंगे, इसका आधा हम जोड़ेंगे तो अड़तीस और अड़तीस का आधा उन्नीस संतावन, सही बात है, ऐसे ही किया है ना, तो हम भी ऐसे कर दें। यहाँ पर अंठावन है तो इस अंठावन में अंठावन का आधा हम जोड़ देंगे, ठीक है। तो अंठावन का आधा हम जोड़ेंगे, अंठावन का आधा कितना होता है मेरे दोस्त, हम सभी जानते हैं अंठावन का आधा होता है उनतीस, यानी कि इस अंठावन में यहाँ पर जो अंठावन है इसमें हम जोड़ देंगे कितना, तो उनतीस, और नौ आठ सत्रह के साथ हासिल कितना, तो एक पाँच और दो सात और एक कितना, तो आठ, सतासी। और सतासी कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, तो सतासी ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, ठीक है। तो आप प्रश्न को रटिए नहीं, समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं सात नंबर प्रश्न की तरफ। सात नंबर प्रश्न कहता है, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि पी ए टी है ना, इसको बनाया है एस भी ए बनाया है, उसके बाद समानुपात का सिंबल है, सी है, आर है, उसके बाद ए है, उसके बाद है प्रश्नवाचक चिन्ह। तो इसको बनाने के लिए क्या है क्या कि देखो पी से एस कैसे बना, तो पी से जो एस बना है यानी कि इसमें प्लस का किया है, तीन किया है। अब देखो ए से तुम देखो, अब अब तुम देखो कि इसमें ए से भी कैसे बना है, ठीक है, ए से भी कैसे बना। ए से भी बनाने के लिए इसमें क्या किया है उसको तुम ध्यान से देखो। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उसके बाद मेरे दोस्त यहाँ पर कैसे बनाया है तुम इसको मालूम चलो। देखो इसको मालूम करने के लिए ऐसे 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 यहाँ पर किया है क्या कि ए से भी को बनाने के लिए उसमें क्या किया है, माइनस का कितना किया है, तो इसमें से इसको घटाएंगे तो यानी कि छः माइनस का किया है, ठीक है। तो टी से नहीं, ये लॉजिक फेल हो गया, ऐसे नहीं बनेगा, ऐसे नहीं बनेगा। देखो कैसे बनेगा, टी से जो यहाँ पर टी है, टी से यहाँ पर एस कैसे बनाया है, टी से एस बनाया है, माइनस का एक किया है, ठीक है। और देखो यहाँ पर ए जो है वो ऑलरेडी, इसको तो हम समझ ही नहीं पा रहे हैं बाबू कैसे बनाया है, देखो ध्यान से। यहाँ पर ये बनाया है कैसे, कैसे बनाया है तुमको हम बताते हैं यहाँ पर कैसे बनाया। सबसे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर वो क्या किया है, देखो ध्यान से। सबसे पहले का बात है कैसे बनाया है, ध्यान से देखो। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं वो लेटर को तुम पहचानो, यहाँ पर पी है, उसके बाद ए है, उसके बाद टी है, उसके बाद अनुपात के सिंबल है एस है, उसके बाद में है क्या है भी है। फिर से एस अच्छे से बनाओ, यहाँ पर लिखा है एस है, एस है, उसके बाद में है भी है, उसके बाद में ए है, उसके बाद सी है, उसके बाद आर है, उसके बाद ए है, ठीक है। यानी कि कैसे बनाया है उस सिंबल को तुमको पहचानना होगा। तो यहाँ पर सिंबल कैसे यूज होता है हम देखते हैं। देखो कैसे यूज किया है, थोड़ा सा नरम दिमाग से देखना है। पी से जो एस बनाया है कैसे बनाया है देखो, तो इसमें किया है प्लस का, यहाँ करूँगा, इसमें किया है क्या, तो प्लस का किया है तीन, बात सही है। और जब ऐसी बात है तो बाबू यहाँ हम देख रहे हैं कि जो ए है ना, ए में क्या किया है, तो ए में वो क्या किया है, भी बनाया है। तो ए को भी बनाने के लिए इसमें माइनस का पाँच किया है, ठीक है। माइनस का पाँच हम करेंगे, जैसे ही माइनस का पाँच करेंगे तो भी बन जाएगा, सही बात है। और जब ऐसा बात है तो बेटा यहाँ से टी को ए बनाने के लिए क्या किया है, तो टी होता है बीस पे, इसमें प्लस का सात कर दिया है, तभी जाकर ए बना है। तब ऐसी बात है तो उसमें भी हम उसी प्रकार बना लेंगे, यानी कि इस सी में हम प्लस का तीन कर देंगे तो सी में तीन करेंगे तो ये छः हो जाएगा, यानी कि छठा लेटर एफ होता है। और ए में हम, सॉरी आर में हम कर देंगे कितना, तो माइनस का पाँच कर देंगे। आर में से हम जब पाँच को घटाएंगे तो ई बचेगा एम, यानी कि तेरह बचेगा। और ए में क्या किया है, प्लस क्या कर दिया है सात, तो ए में हम सात को जब कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इसमें जब हम यानी कि ए में प्लस का सात करेंगे तो आठ, और आठवां लेटर क्या होता है, तो एच होता है। और ये कौन सा ऑप्शन में दे रखा है मेरे दोस्त, तो ऑप्शन नंबर हम देख रहे हैं कि एफ एम एच, यानी कि ऑप्शन ए में ही दे रखा है, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। मेरे दोस्त ये प्रश्न थोड़ा सा लॉजिकल है, इसको आप अच्छे से समझिए, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं आठ नंबर प्रश्न की तरफ। आठ नंबर प्रश्न क्या है उसको जरा हम ध्यान से देखते हैं। देखो क्या है, जैसे सांप का संबंध रेंगना से है, उसी प्रकार यहाँ पर घोड़ा का संबंध किससे होगा हमसे पूछ रहा है। तो मेरे दोस्त सांप जो है, सांप चलता है उसको हम रेंगना कहते हैं, ठीक है। उसी प्रकार घोड़ा दौड़ता है जिसे हम सरपट दौड़ कहते हैं, ठीक है। यानी कि सांप के चलने की क्रिया को रेंगना कहा जाता है, उसी प्रकार घोड़ा के दौड़ने की क्रिया को सरपट दौड़ कहा जाता है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नौ नंबर प्रश्न की तरफ। नौ नंबर प्रश्न, नीचे दी गई समूह में विषम चुनना है। इसमें कौन सी ऐसी नंबर है कि यहाँ पर विषम है, बाकी सबका सम सेम है। देखो कैसे चेक करते हैं। यहाँ पर देखो, इस वाले में हम देख रहे हैं कि सात से छः बना है माइनस का वन करके, ठीक है, यानी कि माइनस वन कर दिया है।
ठीक है, फिर से यहाँ पर नहीं बना है, दिखा देख ऐसे सात से छः बना है माइनस का वन करके, ठीक है, माइनस का वन करके बना है ना। और देखो नौ से सात बना है माइनस का दो करके, ठीक है। उसके बाद सात से नौ बना है प्लस का दो करके, ठीक है। इसमें चेक करो, सात से छः बना माइनस का वन करके, दो से जीरो बना माइनस का दो करके, सात से नौ बना प्लस का दो करके, ऐसी बात है। अब देखो ऑप्शन डी में भी चेक करेंगे, तीन से दो बना माइनस का वन करके, सात से पाँच बना माइनस का दो करके, तीन से पाँच बना प्लस का दो करके। ओहो, पहले माइनस एक कर रहा है, फिर माइनस दो कर रहा है, उसके बाद प्लस दो कर रहा है, तो नीचे में एक से एक बना। ओहो, यहाँ पर तो कुछ भी चेंज नहीं किया, यानी कि प्लस माइनस कुछ ना किया, तो यही हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर सी विषम होगा। ठीक है, तो आप क्वेश्चन को रटिए नहीं, समझने का प्रयास कीजिए। चलिए अब हम बढ़ते हैं दस नंबर प्रश्न की तरफ। दस नंबर प्रश्न क्या कहता है, ध्यान से पढ़ेंगे। किसी विशिष्ट कूट में इन्हाले को R double E D I H के रूप में लिखा है जाता है, तो उसी में इसको किस भाषा में लिखा जाएगा, हमसे वो पूछ रहा है। तो देखो इसको कैसे बनाएंगे, जैसे यहाँ पर है ना आई है, उसके बाद एन है, उसके बाद एच है, उसके बाद ए है, उसके बाद एल है, उसके बाद ई है, है ना। इसको वो बनाया है क्या, तो उसको बनाया है आर, पहला आर है, उसके बाद डबल ई है, आर से बना दिया है डबल ई, उसके बाद बनाया है डी, उसके बाद बनाया है आई, उसके बाद एच। इसमें आप लॉजिक को पहचानिए, क्या लॉजिक लगाया है। उसी प्रकार हम यहाँ पर बना देंगे M I G H T Y. इसको कैसे बनाएगा ध्यान से तुम चेक करो बेटा। तो यहाँ देखो हम सब कोई देख रहे हैं कि यहाँ पर हम सब कोई देख रहे हैं कि इसको कैसे बनाया है, जरा ध्यान से देखो। तो हम देख रहे हैं कि एन से आर बनाया है और यहाँ पर एन से आर बनाया है और आई से ई बनाया है। कैसे तुम देखो, एन चौदह पर आर बनाया यानी कि इसमें किया है प्लस का चार किया है, ठीक है। और इसमें क्या किया है, यानी कि ई है कितना, आई नौ में से इसको बनाया है पाँच, यानी कि इसमें माइनस का चार किया है, यानी पहले माइनस का चार किया है फिर प्लस का चार किया है। ओहो, तो ऐसी बात है। तो देखो ए को यहाँ पर क्या किया है, और इसको तुम क्रॉस पैटर्न बोला जाता है, यानी कि पहले वो कर रहा है माइनस का चार और फिर कर रहा है प्लस का चार। सही बात है, क्योंकि चार एच में से चार घटाएंगे तो डी बचेगा और ए में चार जोड़ेंगे तो ई होगा, ऐसी बात है।
तब देखो एल से एच बना है और ई से आई बना है, पहले माइनस का चार उसके बाद में किया है प्लस का चार, और SSC CGL का प्रश्न है तो उसी प्रकार हम करेंगे क्या, इस पहले हम करेंगे इसमें माइनस का चार, इसमें करेंगे हम प्लस का चार। अब देखो एम से हमको बनाना है माइनस का चार करके, तो तेरह, तेरह में से चार जाएगा तो कितना बचेगा नौ, और नौवा लेटर होता है आई, और एच का ई जो आई है नौ पर इसमें चार जोड़ेंगे तो तेरह, उसको बना दिया है एम, यानी कि पहले माइनस चार फिर प्लस चार, तो उसकी एम आई बनाया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो जी है इसको कैसे बनाएगा ध्यान से, जी में वो क्या करेगा माइनस का चार करेगा और एच में क्या करेगा प्लस का चार करेगा। तो जी में माइनस का चार करेंगे सात में से चार जाएगा तो तीन, तीसरा लेटर होता है सी, ठीक है। और एच में चार जोड़ेंगे तो बारह, बारहवा लेटर होता है L, M I L C, M I L C, ठीक है। और देखो इस टी में माइनस का चार करेगा, वाई में प्लस का चार करेगा, इस टी में माइनस का चार वाई में प्लस का चार करेगा। तो देखो इस टी में माइनस का चार करेगा तो कितना होगा, तो बीस में से चार जाएगा। देखो यहाँ पर, यहाँ पर जो टी है उसमें माइनस चार यानी कि बीस में से चार जाएगा तो सोलह, सोलहवा लेटर होता है हमारा पी, और वाई में प्लस चार करेगा तो वाई जो होता है वो पच्चीस, पच्चीस में चार जोड़ेंगे तो उनतीस, यानी छब्बीस से तीन ज़्यादा, तीसरा अक्षर होता है सी। तो M I L C C P किस ऑप्शन में दे रखा है, तो मेरे दोस्त ये केवल और केवल ऑप्शन नंबर सी में ही दे रखा है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जिसे क्रॉस पैटर्न बोला जाता है, यानी कि दो दो लेटर को कैंची की तरह कटाया है और पहले माइनस चार फिर प्लस चार फिर माइनस चार फिर प्लस चार ऐसे करके बनाया है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आया होगा, किसी भाई को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, आप प्रश्न को रटिए नहीं, समझिए। चलिए बढ़ते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न की। ग्यारह नंबर प्रश्न कहता है एक बिल्ली एक चूहे का पीछा कर रही है। ओहो, डायरेक्शन का चैप्टर है, तो डायरेक्शन एक प्रश्न है, तो डायरेक्शन सबसे पहले हम इस पेपर पे हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले डायरेक्शन हम बनाते हैं, तो ऊपर में क्या होता है उत्तर, नीचे क्या होता है दक्षिण, दाहिने बगल क्या होता है तो पूरब, अब बाएं बगल क्या होता है तो पश्चिम होता है, ठीक है। अब देखो बाबू कुछ ना कर, चुपचाप बनाओ। एक बिल्ली एक चूहे का पीछा कर रही है, बिल्ली उत्तर दिशा में 25 मीटर चलती है, यानी कि जो बिल्लिया है वो चलती है उत्तर दिशा में कितना, तो उत्तर दिशा में वो चलती है, देखो फिर से, यानी कि 25 मीटर वो चलती है उत्तर दिशा में, ठीक है। कितना, तो 25 मीटर।
और उसके बाद क्या बोला है, पूछ रहा है, फिर दाएं मुड़कर सौ मीटर चलती है। तो जब कोई व्यक्ति उत्तर की ओर जा रहा हो तो उसका दायां हमारा दायां हाथ होता है, तो दाएं मुड़कर वो चल रहा है कितना, तो सौ मीटर चलता है, दाएं मुड़कर हमसे बोल रहा है। फिर दक्षिण दिशा में मुड़ जाती है और 25 मीटर चलती है। दक्षिण की ओर मुड़ गई बेचारी और कितनी चली, तो 25 मीटर चली। फिर वह बाएं मुड़कर 55 मीटर चलते है। और इसका बायां जो होगा हमारा दायां होगा, क्योंकि दक्षिण में जा रहा है तो इसका बायां जो होगा वो इस साइड होगा। और कितना चल रहा है, तो 55 मीटर चल रहा है। तो हमसे पूछ रहा है कि बिल्ली की प्रारंभिक और अंतिम स्थान के बीच की दूरी बताइए बाबू। कुछ ना करना, देखो यहाँ से दूरी यानी कि इस स्थान से इस इस स्थान से लेकर इस स्थान तक वो दूरी पूछ रहा है कितना होगा। हम सभी जानते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक सौ मीटर चला है तो यहाँ से लेकर भी यहाँ तक वो सौ मीटर चला होगा, ठीक है, दूरी होगी। और जब वहाँ से वहाँ तक सौ मीटर तो यहाँ से यहाँ तक सौ मीटर। और जब ऐसा बात हो गई सौ मीटर तो यहाँ से लेकर यहाँ तक सौ मीटर चला, उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक पचपन मीटर चला, कितना हो गया, एक सौ पचपन मीटर वो बिलिया चली है सीधी दिशा में, क्योंकि दूरी सबसे छोटी होती है, वो घूम फिर के गई है इसका मतलब नहीं, सबसे दूरी छोटी को बोला जाता है। तो यहाँ से सौ मीटर, यहाँ से पचपन, एक सौ पचपन मीटर चला है। ऑप्शन नंबर बीस सही हो जाएगा। तो आप प्रश्न को रटिए नहीं, समझते चलिए। चलिए अब बढ़ते हैं बारह नंबर प्रश्न की तरफ। बारह नंबर प्रश्न है, नीचे दी गई श्रृंखला को पूरा कर देना। ओहो, नॉन बराबर चैप्टर, आभासिक फिगर वाला प्रश्न आ गया। देखो इस प्रश्न में किया क्या है, यहाँ पर जो ऐसे फाड़ा हुआ है यानी कि ऐसे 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 लाइन खींचा है, इसको तुम चेक करो रोटेशन से इसको हम बनाते हैं। देखो यहाँ पर ये वाले जो है यानी कि ये जो कटा हुआ है ये चला गया है यहाँ पर, यानी कि ये यहाँ पर आता तो 45 डिग्री होता है, यहाँ पर गया यानी कि देखो 90 डिग्री घड़ी की उल्टी दिशा में, घड़ी की सदी, घड़ी की सही दिशा जो होती है वो बाएं से दाहिने तरफ चलती है, लेकिन घड़ी की जो उल्टी दिशा होती है वो दाहिने से बाएं की तरफ चल रही है। तो ये घड़ी के उल्टे दिशा में चला कर देखो, जो यहाँ से ये बेचारा आ गया यानी कि 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में वो चल रहा है। अब यहाँ से यहाँ आ गया तो वो 90 डिग्री फिर से एंटी क्लॉकवाइज में चलेगा। तो अब देखो बेटा यानी कि वो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में यहाँ पर चला, यहाँ से लेकर यहाँ पर चला, तो ये जब 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में चलेगा तो जानते हैं क्या होगा, इसका 90 डिग्री होगा। यानी कि फिर से तुमको हम बताते हैं कैसे इसको तुम बनाओ। देखो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में जब चला, यहाँ पर इस कोना पे था तो डायरेक्ट चला गया इस कोना पे, ठीक है। और देखो अब जब कोई चीज इस कोना पे है तो वो कहाँ जाएगा, हमसे बताना है कि यहाँ से तो एक आया गया यहाँ पर कितना 45 डिग्री, और 45 से सीधे वो घूम गया है, सॉरी यहाँ देखो, यानी कि यहाँ से वो सीधे चलाया है यहाँ पर, और यहाँ जो है ये सीधे चलाया है यहाँ पर, तो जो यहाँ है वो कहाँ चला जाएगा, ये चला जाएगा बेचारा यहाँ पर। और यहाँ पे कौन सा ऑप्शन में है, option number D, option number D इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा नब्बे डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में घुमाने के बाद। बढ़ते हैं अगले प्रश्न, यानी कि नीचे दी गई आकृति को पूरा करना है। ओहो, ये हमारा आकृति को पूरा करने वाला प्रश्न आ गया। इसको कैसे बनाओगे, तो देखो ध्यान से, इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक लाइन ऐसे बेसी हो रहा है, यहाँ से एक लाइन खींचेगा ऐसे और इसको कलर कर देगा, ठीक है। और देखो यहाँ से एक खाली लाइन ऐसे खींचेगा, यानी कि यहाँ से एक खाली लाइन ऐसे है और यहाँ से एक खाली लाइन ऐसे है। और ऐसा कौन सा ऑप्शन में अभी तक दिख रहा है तुम पहले उसको चेक करो, और उसके बाद उसके बाद एक यहाँ से ऐसी लाइन खींचकर उसको पेंट किया हुआ होने चाहिए। तो ऐसा जो है हमारा, और नीचे भी एक ऐसा बनना चाहिए, तो ऐसा ऑप्शन नंबर डी में ही दिख रहा है, बाकी किसी में नहीं, क्योंकि तीनों साइड तो कलर होगा नहीं, और इसमें इस साइड तो कलर होना नहीं चाहिए, इसमें होगा तो लेकिन इसको खींच दिया ऐसे, ना कि इसको ऐसी होनी चाहिए, लेकिन खींच दिया है ऐसे, इसीलिए ऑप्शन डी हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। अब हम बढ़ते हैं लास्ट प्रश्न की ओर। लास्ट प्रश्न क्या कहता है, नीचे दिए गए समीकरण को सही बनाने के लिए निम्न निम्न बनाने के लिए किन दो चिन्हों का परस्पर बदलना होगा। ओहो, इस इनकी कहने का मतलब इस जो सिंबल है, इस सिंबल को सही करने, यानी दिए गए समीकरण को सही बनाने के लिए इस किसी भी ऑप्शन को तुम ले लो और लेने के बाद इसमें जो सिंबल है उसको चेंज करना, दो ही सिंबल को चेंज करना है। अगर वो पाँच के बराबर समीकरण आ जाता है वही इस प्रश्न का हो जाएगा क्या, तो आंसर। देखो तो हम करते क्या है यहाँ पर, देखो जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं पहला ऑप्शन में है जो प्लस और माइनस को आपस में चेंज कर देना है, तो यहाँ पर है कितना, तो पंद्रह, उसके बाद माइनस है तो माइनस से रहेगा, उसके बाद है पंद्रह, ठीक है, उस बीच में है कितना, तो प्लस, प्लस के जगह पर करना है गुना, प्लस के जगह पर करना है गुना, और गुना के जगह पर करना है प्लस, तो प्लस यहाँ पर आ गया कितना, पंद्रह आ गया, ठीक है। और देखो उसके बाद यहाँ पर प्लस के जगह पर गुना रख दे पंद्रह, उसके बाद गुना के जगह पर रखना है पंद्रह, ठीक है, गुना के जगह पे प्लस रखना है तो प्लस पंद्रह, और भाग ऐसे ही रहेगा कितना पाँच, और ये आने चाहिए कितनी, पाँच के बराबर आना चाहिए। इसको सॉल्व करके तुम देखो, सॉल्व करोगे तो देखो यहाँ पर पंद्रह को जब पाँच से भाग करोगे तो तीन होगा, ठीक है, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस में से पच्चीस, और यहाँ पर पच्चीस पच्चीस माइनस में आ जाएगा, इसका मतलब ये होगा नहीं, ये तो होगा ना। अब तुम चेक करो कैसे, सबसे पहले का बात है, जहाँ भी यहाँ पर ऑप्शन डी को तुम चेक करके देखो, ऑप्शन डी के चेक करो तो यहाँ पर है कितना पंद्रह, और ऑप्शन डी कहता है प्लस के जगह पर माइनस रखो और माइनस के जगह पर प्लस रखो, तो है कितना पंद्रह, उसके बाद माइनस, माइनस के जगह पर रखना है कितना पंद्रह, सॉरी प्लस, और प्लस के बाद है पंद्रह, और प्लस के जगह पर फिर से यहाँ पर माइनस रखेंगे और है कितना यहाँ पर, तो है पंद्रह, ठीक है, और बीच में है गुना पंद्रह, उसके बाद में है भागा कितना तो पाँच। इसको चेक करने के बाद पंद्रह आना, सॉरी पाँच आना चाहिए। तो देखो इसको तुम करोगे तो पंद्रह पंद्रह कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। और देखो नहीं नहीं नहीं, पहले भाग की क्रिया होती है, तो हम पंद्रह को जब पाँच से भागा करेंगे तो तीन हो जाएगा, बीच में है गुना, यहाँ पर है कितना तो पंद्रह, ठीक है, और माइनस, यहाँ देखो पंद्रह और पंद्रह यहाँ भी है और प्लस में यहाँ भी है कितना तो पंद्रह है, ठीक है। अब इसको तुम सॉल्व कर लो आगे, तो देखो इसको सबसे पहले तुम गुना करो तो पंद्रह ते कितना हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, हो जाएगा, और यहाँ पर है पंद्रह पंद्रह तीस, तीस में से पैंतालीस घटेगा माइनस का पंद्रह, इसका मतलब ये भी नहीं होगा। अब हम देखते हैं भाग और माइनस का, माइनस और भाग के लेकर माइनस और भाग को चेक करते हैं, जैसे ऑप्शन सी में दे रखा है। अगर ऑप्शन सी सही नहीं हुआ तो फिक्स है हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पर सबसे पहले सी को तुम चेक कर लो, अगर सी से आंसर नहीं आता तो डी बी हमारा मजबूरी में टिक करना होगा। देखो तो यहाँ पर है कितना पंद्रह, माइनस के जगह पर रखना है कितना भागा, उसके बाद पंद्रह है, ठीक है, बीच में है कितना तो प्लस तो प्लस रहेगा पंद्रह और गुना भी रहेगा, उसके बाद है पंद्रह और भाग के जगह पर रखना है माइनस पाँच, इसको बराबर ला देना है पाँच के, तभी जाके समीकरण संतुष्ट कहलाएगा। अब देखो इस पंद्रह को पंद्रह से भाग करेंगे तो एक होगा, ठीक है, और पंद्रह से पंद्रह में गुना करेंगे तो दो सौ पच्चीस होगा, ठीक है, माइनस का पाँच, ओहो ये भी नहीं, क्यों, क्योंकि दो सौ पच्चीस एक दो सौ छब्बीस में से पाँच जाएगा तो पाँच नहीं बचेगा, तो इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। लेकिन इसको तुम चेक करके हम बता देते हैं आपको। देखो पंद्रह, ठीक है, उसके बाद में है माइनस कितना पंद्रह, उसके बाद में है प्लस पंद्रह, लेकिन चेक करना है गुना और भाग को, पंद्रह के बाद में है गुना तो इसको यहाँ पर लिख देना है भागा पंद्रह और भाग के जगह पर लिख देना है गुना पाँच, आप बराबर में लाना है कितना पाँच, तो इसको तुम चेक कर लो। अब देखो इस पंद्रह में से पंद्रह जाएगा कितना बचेगा जीरो, नहीं पहले भाग की क्रिया किया जाता है, तो इसको जब भाग करेंगे तो एक होगा और गुना है कितना पाँच, ठीक है, बीच में है प्लस, है ना, यहाँ पर पंद्रह माइनस क्या माइनस का यहाँ पन, देखो यहाँ एक गुना पाँच और यहाँ माइनस का पंद्रह है और यहाँ पर प्लस का पंद्रह है। और देखो एक से पाँच में गुना करेंगे तो पाँच होगा और प्लस माइनस आपस में कट जाएगा, यानी कि इसका आंसर आ गया पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर। आप ऐसे भी चेक करके इसको बना सकते थे मेरे दोस्त। मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे के सारे प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अगर किसी भाई को नहीं समझ में आएगा तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप लोगों को समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए, जिससे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहे। तो चलिए यहीं पे वीडियो को स्टॉप करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।